हम 2024 पेरिस ओलंपिक के करीब पहुँच रहे हैं। तो आइए एक बार नजर डालते हैं भारत के लिए मेडल लाने वाले शीर्ष 10 संभावित उम्मीदवारों पर। वे कैसे प्रदर्शन कर रहे हैं और बड़े आयोजन की तैयारी के दौरान उनकी वर्तमान स्थिति क्या है। आज हम इन सब मुद्दों पर चर्चा करेंगे। विनेश फोगट ने पिछले महीने 50 किलोग्राम में ओलंपिक कोटा जीता था और अब ओलंपिक से पहले किसी भी संभावित ट्रायल की तिथि और स्थान पर रैसलिंग फेडेरेशन ऑफ इंडिया से सूचना का इंतजार कर रही है। पुनः महिला पहलवानों ने छह कोटा जीते हैं, केवल एक भारतीय पुरुष ने जीता है। वह सत्तावन किलोग्राम में अमन सहरावत हैं और यदि मौजूदा ओलंपिक रजत पदक विजेता रवि दहिया को पेरिस में प्रतिस्पर्धा करनी है तो उन्हें ट्रायल होने पर अमन को हराना होगा। इस बीच मौजूदा ओलंपिक कांस्य पदक विजेता बजरंग पुनिया खेलों में नहीं जाएंगे क्योंकि पैंसठ किलोग्राम में कोटा नहीं जीता गया था। नीरज चोपड़ा मौजूदा ओलंपिक और विश्व चैंपियन ने अपना सीजन शुरू कर दिया है। अपने पहले मैच में उन्होंने दोहा डायमंड लीग में अट्ठासी दशमलव तीन छह मीटर की शानदार थ्रो फेंककर दूसरा स्थान हासिल किया, जो विजेता जेकब वडलेज से सिर्फ दो सेंटीमीटर पीछे था। उसके बाद दोहा में प्रतिस्पर्धा करने के पाँच दिन बाद पंद्रह मई को फेडरेशन कप में थ्रो करते हुए उन्होंने भारत में एक अप्रत्याशित पिटस्टॉप बनाया। मीराबाई चानू पेरिस ओलंपिक में सत्तर दिन शेष होने के साथ मीराबाई चानू अपनी सामान्य तीव्रता से थोड़ा कम प्रशिक्षण ले रही हैं, क्योंकि उनका लक्ष्य पेरिस तक पूरी तरह से शारीरिक रूप से स्वस्थ होना है। वह अभी से अपने शरीर को थकाना नहीं चाहती और न ही वो चाहती कि उन्हें किसी तरह की इंजरी ना हो, वरना उन्हें इसका भुगतान ओलंपिक में करना पड़ेगा। पटियाला के साई सेंटर में अपना प्रशिक्षण जारी रखते हुए वे काफी प्रतिभाशाली और कॉन्फिडेंट नजर आ रही है। उन्होंने ई एस पी एन को बताया कि मैं स्नैच में 90 किलोग्राम और क्लीन एंड जर्क में लगभग 115 किलोग्राम से अधिक उठाने की सोच रही हूँ। मुझे लगता है कि पदक के लिए कुल 200 किलोग्राम से अधिक उठाना अच्छा होगा और मेरा लक्ष्य 205 या 207 किलोग्राम है। अदिति अशोक अदिति अशोक ने हाल ही में न्यू जर्सी में कॉग्निजेंट फाउंडर्स कप में 35वें स्थान पर रहते हुए जीत दर्ज की, जो उनके पिछले दो टूर्नामेंट में छियासठवें और बासठवें स्थान पर रहने के बाद एक सुधार है। बड़े खेलों से पहले अंतिम चरण में पहुंचने के साथ ही वह लगातार प्रगति के संकेत दे रही हैं। बेहतर ड्राइविंग क्षमताओं और मापी गई सटीकता के साथ अदिति पेरिस ओलंपिक में एक अलग संभावना होगी, जहां कोर्स उसकी ताकत के अनुरूप होगा। सिफ्ट कौर सामरा ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व कौन करेगा, ये तय करने के लिए शूटिंग ट्रायल में कड़ी टक्कर देखने को मिली, जिसमें सिफ्ट कौर समरा ने अपनी पोल पोजीशन को मजबूती से स्थापित किया। उन्होंने पिछले महीने आयोजित महिलाओं की 50 मीटर तीन पी के लिए पहले दो ट्रायल जीते और कुछ दिन पहले आयोजित चार में से तीसरे ट्रायल में अंजुम मौदगिल के बाद दूसरे स्थान पर रहीं। लेकिन शुक्रवार को टी चार क्वालिफिकेशन राउंड के बाद उन्होंने शानदार पाँच सौ तिरानवे अंक हासिल किए। उन्होंने सुनिश्चित किया कि शनिवार को फाइनल के परिणाम के बावजूद वह शीर्ष दो में रहेंगी।
अंतिम ट्रायल और उसके बाद टीम की घोषणा इस महीने के अंत में की जाएगी। निखत जरीन। निखत जरीन भारत के बाहर शिविर लगाने वाले मुक्केबाज दल का हिस्सा बनी हुई है, प्रशिक्षण शिविरों और प्रतियोगिताओं के बीच में बदलाव करती रहती हैं। वर्तमान में कजाकिस्तान में एलोडा कप में भाग ले रही दो बार की विश्व चैंपियन ने महिलाओं के बावन किग्रा के फाइनल में प्रवेश कर लिया है। ये शिविर के दौरान बनाए रखी जा रही निरंतरता को दर्शाता है। भारतीय हॉकी टीम। ऑस्ट्रेलिया के एक निराशाजनक दौरे के बाद हॉकी टीम लंबे समय से शिविर में है, क्योंकि कोच क्रेग फुल्टन अराजकता पर नियंत्रण के महत्व पर जोर दे रहे हैं। हालांकि वे जल्द ही एक्शन में आ जाएंगे, 22 मई से शुरू होने वाले प्रो लीग एक्शन के साथ, जब वे एंटवर्प में अर्जेंटीना से भिड़ेंगे। इसके बाद वे 24 और 25 मई को मेजबान बेल्जियम से भिड़ेंगे, उसके बाद 26 मई को फिर से अर्जेंटीना का सामना करेंगे। इसके बाद जून में वे जर्मनी और ग्रेट ब्रिटेन का सामना करने के लिए लंदन जाएंगे। सात्विक साईराज रनकी रेड्डी, चिराग शेट्टी। थॉमस कप में निराशाजनक प्रदर्शन के बाद, जहां गत चैंपियन क्वार्टर फाइनल में हार गए थे, सात्विक साईराज रनकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी थाईलैंड ओपन में बीडब्ल्यूएफ टूर पर वापसी कर रही है। वे सेमीफाइनल में पहुंच गए हैं, जिससे शीर्ष वरीयता प्राप्त के रूप में उनकी साख मजबूत हुई है और सुपर 500 इवेंट में पुरुष युगल वर्ग में खिताब के प्रबल दावेदार होने चाहिए। PV Sindhu. PV Sindhu European leg में सफल होने के बाद, जहां वह फ्रेंच ओपन और मैड्रिड मास्टर्स के क्वार्टर फाइनल तक पहुंची थी, पीवी सिंधु ब्रेक पर हैं, क्योंकि वह 100% शारीरिक फिटनेस के लिए अपना रास्ता जारी रखे हुए हैं। वह उबेर कप से चूक गई, जहां भारत उनके बिना क्वार्टर फाइनल में बाहर हो गया था, लेकिन अब वह अगले सप्ताह मलेशिया मास्टर्स में वापसी करेगी। 21 मई को पहले दौर में उनका मुकाबला स्कॉटलैंड की क्रिस्टी गिलमोर से होना है। लवलीना बोरगोहेन। वर्तमान में तुर्की में प्रशिक्षण ले रही मौजूदा विश्व चैंपियन और ओलंपिक कांस्य पदक विजेता इस नए भार वर्ग 75 किग्रा में अपनी तकनीक को बेहतर बनाने का प्रयास कर रही हैं। कैसा लगा आपको यह वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और साथ ही हमारे चैनल Sportsnet TV को सब्सक्राइब करें। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक द्वारा हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी अवश्य जुड़े।